आज हम सुन रहे थे देश की वित्त मंत्री एफडियाई पर बात कर रही थी विदेशी निवेशकों को देश में बुलाने की बात हो रही है एफडियाई कोई जादू की छड़ी नहीं है कि आप घुमाएंगे निवेश आ जाएगा देश की अर्थवस्था रुपया संभल जाएगा आपको महौल बनाना है सच्चा यह है कि आज जो एफडियाई है उसका बाहर के निवेशकों के लिए मतलब हो गया है एफ मतलब फियर डर डी मतलब डिसेप्शन धोखा आई का मतलब इंटिमिडेशन धमकी आपके लिए फडियाई फॉरण डिरेक्ट इंवेस्टमेंट है पर जो इन्वेस्टर है उसके लिए यह डर और यह जो महौल है उसे रोक रहा है यही नहीं मैं नहीं के रही हूँ अभी हाल ही की हेनले ग्लोबल सिटिजन रिपोर्ट आई है दो हजार बाइस की उसके मताबिक देश के आठ हजार आठ हजार अमीर और वैपारी जिने देश में निवेश करने की उमीद की जा रही थी वो देश छोड़ने के लिए सरकार को आवेदन मात्र इस एक साल में आठ हजार उंजीपती वैपारी चोटे जिन से उमीद थी देश में रोजगार लाने की उसनोंने देश के बिगड़ते महौल और वैपार के लिए सुरक्षित महौल ना मिलने के करन आवेदन दिया है